Hello students, welcome to all of you in themes in Indian history. History class is 4, class 12. Dear students, today we will discuss about the economic life of Indus Valley civilization people. क्या आप करेंगे बेटा हम डिसकस की Indus Valley, Sindhu Sabveta के लोगों का जो आर्थिक जीवन था, economic life थी, वो किस सरे से की? उनके sources of livelihood क्या-क्या थे? तो बेटा इसमें हम क्या क्या डिसकस करने वाले हैं? agriculture, animal rearing, क्या-क्या करते थे वो लोग अपने जीवे को पारजन के लिए, livelihood earning के लिए, वो agriculture खेती करते थे, animal rearing करते थे, साथे साथ यहाँ पर हमें कुछ industries के अफशेश भी हमें मिलते हैं, trade and commerce के भी अफशेश, साक्षे मिलते हैं, और उसके अलावा weights and measures, चीक है, यह सारे livelihood earning के लिए, वो सभी यह लोग जो थे, यह सारे काम करते थे, सो बेटा, इस question can be put in a second mode, इस तरह से पुछा जा सकता है, आप से हैं कि, हरपन people, lad a prosperous life, justify with examples, कि हरपन, सब बेटा के जो लोग थे, वो बहुत ही समरद जीवन जीते थे, इस को example के जरी है, क्या की करना है, आपको justify करन है, तो exhibitions pointed out, that existed in the long past, a rich and well developed culture in India, पेटा, खुदाई से जो साक्षे मिले हैं, उस से पता चलता है, कि उन लोगों का जीवन था, वो बड़ा ही क्या थे, एक तरह से, समरद जीवन वो लोग जीते थे, from the ruins of various buildings, हमें क्या मिले हैं, जो अवशेश मिले हैं, उस समें की इमारतों के उन streets के baths and from the large number of fantiquities, like figurines, seal, tools, toys, beads, weapons, terracotta, pottery and other art crafts that are unreaded, क्या पता चलता है, उन से कि बिलकुल वो एक तरह से अकल्पनी है चीज़े, यह लोग यहां पे, क्या करते थे, use करते थे, बनाते थे, उस समय के according, These enable us to visualize the Harappan ancient and the style of their lives, और इन सारी चीज़ों से हमें visualize करते हैं, हम एक तरह से द्रश्य चित्रन कर लेते हैं, ancient Harappan people के बारे में, कि उनका lifestyle किस तरह का था, Prosperity of Harappan people may be explained as follows, किस तरह से हम explain कर सकते हैं, उनकी prosperity को बेटा, First initially agriculture, सबसे पहले agriculture, soil was पढ़ता है, soil बहुत ज़्यादा है, क्या थी, मैंने आपको जब extension बताया था, इस civilization का, तो extension में, North से West में, जमू कश्मीर के, मांडा से, दायमाबाद, महराश्ट्रा, और उत्तर प्रदेश के, आलमगीरपूर से, West में, सुथ कागदोर तक, यहाँ पे बिटा, जितना भी, extension था, इस civilization का, यहाँ, fertility of soil बहुत ज़्यादा पाई जाती है, agriculture वाजी, chief occupation of people, लोगों का जो मुख्य, occupation था, वैवसाय था, वो क्या था, agriculture था, they cultivated barley, क्या-क्या वो लोग की cultivate करते थे, barley, wheat, cotton and rice, plenty of water, made irrigation easy, क्योंकि उस शेत्र में, पानी की बहुलता थी, इसलिए, यहाँ पे irrigation बहुत ज़्यादा, इनके लिए easily available था, irrigation, irrigation के लिए काफी अच्छी, इनके पास पे facilities थी, abundance of water था, so, big granaries के जो हमें evidence मिलते हैं, were made to stock the grains, उसे में पता चलता है, कि इनके पास इतनी, इतना अनाज, यह लोग cultivate करते थे, कर पाते थे, कि उसको क्या किया जा सके, storage किया जा सके, store किया जा सके, तभी तो बड़ी-बड़ी grain trees हमें यहाँ पे, big grain trees यहाँ पे as a source हमें यहाँ पे available होती है, ठीके, that study of seals indicates that the people reared cattle, बेटा महरों के अधियन से क्या पता चलता है, जो समय की seals में हैं, इससे पता चलता है कि इस समय के लोग cattle rearing भी किया करते थे, it indicates that animal husbandry was their another occupation, और साथ ही साथ पशुपालन, क्या करते थे यह लोग, पशुपालन कैसे पता चलता हमें, सारी चीजों के बारे में, हमें archaeological sources से मिलता पता चलता है, some animals was domesticated, कुछ animals को क्या किया जाता था, पालन कोशन का घरों में पाला जाता था, उनको जैसे bulls, buffalo, dogs, god, sheep and elephants, इनको क्या करते थे यह लोग, इनको पालते थे और साथ ही साथ इनका use किया करते थे, ओके, next हमारा craft and industry के evidences भी हमें यहाँ पर मिलते हैं, बेटा, industrial centers were developing cities and towns, दोनों में ही cities और towns में हमें industrial centers के अविश्यश मिले हैं, many articles were produced by the people from copper, bronze, leaves, silver, gold and bills, were used, बहुत सारे articles लोग बनाते थे, इसकी से, जैसे copper से, bronze से, leaves, silver, gold, इन सभी metals का use, वो लोग किया करते थे, metals and non-metals, objects का use किया करते थे, ठीक है, gold and bees, क्या के बनाया करते थे, ornaments, आबुशन के भी हमें यहाँ पर अब शेश्य मिलने, आबुशन बनाया करते थे, lotal was famous for bead factories, lotal जो था, मन के बनाने की factories के लिए बहुत ज़़दे famous था, weaving was an important industry, साथ ही साथ क्योंकि हमें यहाँ पर पता चलता है कि weaving बहुत ज़़दे important industry थी, इनके लिए spinning of cotton and wool was common, cotton और woolen, wool दोनों पी ही क्या की जाती थी, हैंज पे spinning की जाती थी, ठीक है, trade and commerce, people of harappan culture, harappan culture developed Mohan Zadaro as a great trading center for internal as well as external, बेटा Mohan Zadaro से जो अवशेश मिले हैं, उन साक्षर से पता चलता है कि यह एक बहुत बड़ा trading center था, के वाल अंतरीक व्यापार के लिए नहीं बर्कि external, यानि दूसरे countries के साथ में जो external trade हुआ करता था, उन्सके लिए भी, ठीक है, they extended their trade up to Afghanistan, कहां तक इन लोगों ने अपना trade extend किया हुआ था, अफगानिस्तान, इरान, सुमेर, बेबिलोन, टिबबत, ओमान, दिल्मून, एटसेक्टरा, जो आर्टिकल्स मिलें, इनकी जो सील्स हैं बेटा, वो इन सभी जगों, अफगानिस्तान, इरान, सुमेर, बेबिलोन, टिबबत, ओमान, दिल्मून, इन सभी जगों से हडपा सब बेता की महरें हमें प्राप्त, एज़ एविडेंस प्राप्त होते हैं आर्केलोजिस्ट को, ट्रेड वाज एस्टैबलिश्ट रू बोथ लेंड और सी, और साथी साथी पता चलता है कि जो ट्रेड था वो लेंड और सी रूट दोनों से ही किया जाता था, तो बेटा आगे बात करते हैं वेट एंड मेजर्स की, जब माप तोल और माप की इनकी बात करते हैं, तो बेटा हडपा सब बेता की जो लोग थे, व्यापार की सुईदा के लिए क्या किया करते थे, वहाँ पे पूरी तरह से वेट एंड मेजर्स सिस्टम उनके प्रचलित था, और खुदाई के दोरान हमें क्या मिले हैं, बहुत बड़ी संख्या में क्या मिले हैं, वेट मिले हैं, मेजर्स, इनका जो मल्टिप्लाई सा बेटा वो 16 था, लेकिन इतने बड़े-बड़े कु ले किया जाता होगा, और काफी छोटे-छोटे बाट भी मिले हैं, जिससे क्या पता चलता है, बेटा अनुमान लगाया गया है कि अबुशनों को मन को को तोलने के लिए शायद इन बाटों का यूज किया जाता होगा, ये सभी बाट किससे बने हुएं, चट नामक पत्तर स से बनाए जाते थे, और जो डिफरेंस डिफरेंस साइट से हरफन सिविलाइजेशन के डिफरेंस साइट से बेटा जो यहां पे बाट मिले हैं, वेस मिले हैं, मेजरिंग के लिए उनमें सिमिलेरिटी नजर आती है, इनसे क्या क्लियर होता है, इनसे क्लियर होता है कि कही न इनका जो अनुपात है रेशो है वो 1, 2, 4, 8, 6, 8, 16, 32, 64 के रेशो में ये होते थे अब इन बाटों के अधिर्ट वेट के एकोडिंग अलावा हमें हड़ापस सलों से क्या धातू के तराजू और पहमाने भी मिले हैं तराजू और पहमाने भी मिले हैं किसके लिए तोलने के लिए और इस ट्रिक्नेस वाज एक्सराइज ओंडी अक्यूरेसी ओवेट्स अनुप्मेंट्स के लिए अब इसमें क्या कहा है डॉक्टर एच वी शीनवाशन मूर्ति ने यहां पर एक स्ट्रेट्मेंट दी है हरपन सिवलाइजेशन के लिए उनका कहना या था इस वाज सिवलाइजेशन थे जाएजेशन पर इस समकालिन जो सबयता है की मिसरी शुमेरिया बैबिलोनिया की सबयता उसे काफी ऊचा था एक रिसर्च के इसके बाद में क्या बताते हैं डॉक्तर एच वी शी निवाशन मूर्थी ने ये स्टेटमेंट दी इसके साथ बेटा प्रॉफेशन मैनी प्रॉफेशन्स जो थे वहाँ पे अविलेबल थे इन हर अपन कल्चर सच अजी कार्पेंटर क्योंकि हमें इसके साक्षे मिलें कार्पेंटर गोर्ड इसमें हाउस बिल्डर्स, फिशर्में, ज्वैलर, फिजीशियन, पॉर्टर, वीवर एट सेक्टर इट मेंट इच वर्क वाज दन बाई स्केल्ड पीपल क्या पता चलता है कि यहां पे डिवीजन आफ लेबर एविलेबल हो चुका था स्केल्ड पीपर, पर्फैक्शन के साथ जो पॉर्टरी मेकिंग करता था वो पॉर्टरी का वर्ट करता था जो वीविंग करता था वो वीवर था चीक है इस सरह से हमें क्या पता चलता है इस सब्वैता के बारे में कि यहां के जो लोग के उनका लाइफ स्टाइल बहुत ही सुपीर था अपनी समकाली सब्वेता हो से इस सरह सो जस्ट वी कैन से डाट हरपन सिविलाइजेशन के लोग एक प्रॉस्पेरस लाइफ चो थे स्पेंड करते थे ओके इन नेक्स वी हाव डिसकस दी एकोनॉमिक लाइफ ओफ हरपन सिविलाइजेशन इन दिस वीडियो इन नेक्स वीडियो वी विल डिसकस दी कॉजिस दो डिस अपेरेंस ओफ हरपन कल्चर अडपा सब्वेता के पतन के कारण हम अगली वीडियो में डिसकस करेंगे तिल दैन कीप पॉंटिनीव यर्स चोडी थैंक यू